LotusAyurveda INDIA में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे diabetes पेशेंट डिनर में ना खाएं ये 5 चीज़ें, नहीं बढ़ेगा ब्लड शुगर लेवल। तो कौन सी वो 5 चीज़ें नहीं खानी है ये मैं आपको बता रहा हूं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। खराब खान पान, तनाव और लाइफस्टाइल की वजह से कई बीमारियों का जोखिम बढ़ता जा रहा है। इसमें diabetes रोग भी है। diabetes में व्यक्ति के शरीर में blood sugar का स्तर बढ़ जाता है। आपको बता दें कि जब शरीर में इंसुलिन का उत्पादन कम मात्रा में होता है तो diabetes रोग होता है। diabetes अनुवांशिक भी हो सकता है, जिसके अलावा मोटापा और अधिक उम्र भी diabetes के जोखिम को बढ़ाता है। diabetes रोगियों को शुगर का स्तर कंट्रोल रखने में अपनी डाइट का खास ख्याल रखना चाहिए। diabetes रोगी डिनर में क्या ना खाएं, तो पहला है आइसक्रीम। अक्सर लोग डिनर के बाद आइसक्रीम खाना पसंद करते हैं। खासकर गर्मियों में लोग आइसक्रीम का सेवन खूब करते हैं, लेकिन आपको डिनर में आइसक्रीम का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। आइसक्रीम में चीनी की मात्रा अधिक होती है, जिसमें diabetes रोगियों में शुगर का स्तर बढ़ सकता है। ऐसे में अगर आप diabetes रोगी हैं तो आइसक्रीम से परहेज करें। diabetes रोगियों को कोल्ड ड्रिंक्स आदि के सेवन से भी बचना चाहिए। दूसरा, डेयरी प्रोडक्ट्स। डेयरी प्रोडक्ट्स में कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। ऐसे में अधिकतर लोग डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे दूध, दही, घी, पनीर आदि का सेवन दिन के किसी समय भी करते हैं, लेकिन अगर diabetes रोगी को रात के समय डेयरी प्रोडक्ट से परहेज करें। दूध से बने उत्पाद शरीर में शुगर बढ़ा सकते हैं। साथ ही रात के समय डेयरी प्रोडक्ट को डाइजेस्ट करना भी मुश्किल हो जाता है। फास्ट या जंक फूड। फास्ट फूड या जंक फूड। अक्सर लोग डिनर में फास्ट फूड या जंक फूड का सेवन करना खूब पसंद करते हैं। हालांकि फास्ट फूड सेहत के लिए बेहद हानिकारक होता है। फास्ट फूड कई गंभीर बीमारियों का कारण बनता है। फास्ट फूड खाने से मोटापा बढ़ता है, साथ ही इसमें शुगर का स्तर भी बढ़ सकता है। इसलिए अगर आपको diabetes है तो फास्ट फूड का सेवन बिल्कुल ना करें। खासकर डिनर में फास्ट फूड या जंक फूड का भूल कर भी सेवन ना करें। आलू या मैदा से बनी चीज़ें। diabetes रोगियों को डिनर में आलू या मैदा से बनी चीज़ों को खाने से परहेज करना चाहिए। आलू में कार्ब्स अधिक होते हैं जो शुगर का स्तर बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा मैदा भी सेहत के लिए नुकसानदायक होता है। आपको आलू के चिप्स, पकौड़े या सब्जी नहीं खानी चाहिए।
डीप फ्राइड फूड से भी परहेज करें। अगर आप रात में इन चीज़ों का सेवन करेंगे तो इससे शुगर का स्तर तेज़ी से बढ़ सकता है। नमक का सेवन कम करें। diabetes रोगियों को डिनर में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। नमक blood sugar, ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है। diabetes रोगियों में बीपी बढ़ने का जोखिम बढ़ जाता है। अगर आप नमक का सेवन करेंगे तो इससे बीपी अचानक से बढ़ सकता है और व्यक्ति को दिक्कत हो सकती है। आपको नमक या नमक से बनी चीज़ों को खाने से बचना चाहिए। मैं आपसे एक सलाह देना चाहूँगा, अगर आप नमक खाते हैं तो सफ़ेद नमक 5 ग्राम से ज़्यादा मत खाएं, और अगर काला नमक खाते हैं तो आप खा सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी उसकी भी इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सफ़ेद नमक को अवॉइड करें और काले नमक को शुरुआत करें। तो ये था हमारा आज का वीडियो। कैसा लगा आपको? धन्यवाद।